हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पर एक अनदर वीडियो। इस वीडियो में आईटीसी लिमिटेड की बात करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि MARKET दस हज़ार के ऊपर ही कारोबार कर रहा है, तो इसमें करेक्शन हो रहा है और रिजल्ट आना है इसका Q4 का, तो उसकी डेट बताने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि ये ऊपर से जैसे कि 200 के आसपास से इसमें गिरावट हुई है तो कहाँ तक ये गिर सकता है, कौन से लेवल तक आ सकता है और ऊपर का टारगेट क्या हो सकता है, क्या यहाँ पे ख़रीदना चाहिए, नहीं खरीदना चाहिए। जिन्हों जो ऊपर के लेवल पे फंस चुके हैं, काफ़ी ट्रेडर ऊपर के लेवल पे फंस चुके होंगे, तो उनको क्या करना चाहिए, और जो लंबे समय के लिए बने हुए आईटीसी में तो उनको क्या करना चाहिए, ये सारी डिस्कशन इस वीडियो में करने की कोशिश करेंगे। और इससे पहले भी एक वीडियो बनाने की कोशिश थी।
चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे आप लोगों को यूट्यूब की तरफ से नोटिफिकेशन मिलेगा जब भी वीडियो अपलोड होगा। और इंडिया का जो Share market है, stock market है, उसका अपडेट, एनालिसिस सारा कुछ लेटेस्ट देने की कोशिश करते हैं।
जब आईटीसी ऊपर की तरफ जा रहा था तो जब लमसम 197 और 200 का एक टारगेट बताने की कोशिश थी, बट ये अब की बार 213 तक नहीं गया और 205, 206 के आसपास से ये फिर नीचे की तरफ आ गया। तो हो सकता है कि और भी करेक्शन हो। अब इसका Q4 का जो रिजल्ट आ रहा है 2020 का, तो इसमें थोड़ा सा वॉलेटाइल हो, उतार चढ़ाव हो, हलचल हो इसमें, तो इसके वजह से आपको देखा कि अभी ये जून के मंथ में आपको इसमें करेक्शन दिखने को मिलेगा, और क्योंकि MARKET ऊपर की तरफ जा रहा है। और रिलायंस में आपने देखा कि एक तरह से जो न्यूज़ आई है डेप्ट फ्री हो गई, बट ये है कि रिलायंस का Stock काफ़ी ऊपर की तरफ चला गया है और अर्निंग तो अभी उतना नहीं हो रहा है, बट ये है कि अगर आने वाले दिनों में करेक्शन होगा तब लेने की कोशिश करिएगा, क्योंकि उसका जो भी इन्वेस्टमेंट आया है जियो, रिलायंस जियो में आया है, आने वाले दिनों में हो सकता है फिर और दूसरी कंपनी रिलायंस रिटेल में आने की कोशिश करे, तो ये भी खबर आ रही है कि वो लिस्ट करेंगे आने वाले 4-5 साल में, तो रिलायंस में हलचल बनी रहेगी। बट जो उनका डेप्ट है अगर वो बैंकों को दे देंगे तो जिस दिन घोषणा होगी कि बैंकों को दे रहे हैं तो मान के चलिए बैंक्स फिर काफ़ी अच्छा तेज़ भी हो सकते हैं। बट ये देखना पड़ेगा कि कंपनी अभी कैश भी रखेगी। अच्छा मूव दिया है, ऊपर की तरफ जा रहा है, तो stock market भी ऊपर की तरफ जा रहा है, उसमें से आप और MARKET भी ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं। निफ्टी आप देख रहे हैं कि 10,200, 10,300 के आसपास है, तो आ, उसका वीडियो अलग से बनाने की कोशिश करेंगे निफ्टी का। फिलहाल निफ्टी का MARKET में तेज़ी होती है तो आप एफएमसीजी के स्टॉक्स में गिरावट होती है, और इन स्टॉकों को देखने की कोशिश करिए, जो दिग्गज Stock है उनको देखने की कोशिश करिए। अगर करेक्शन भी होता है तो आपको 1-2 महीने के बाद वो रेट फिर वापस देखने को मिलेगा। फिलहाल अब थोड़ा सा कॉशियस भी रहना चाहिए, क्योंकि 10,000 के ऊपर अब MARKET अब हो सकता है कि आपको 1-2 महीने के अंदर बबल दिखे, और हो सकता है 1-2 महीने के अंदर बबल दिखे, यानी मीन्स गुब्बारा को हवा भरी जा रही है, तो कभी भी उसमें फिर 1-2 महीने के बाद या 2-3 महीने के बाद आपको करेक्शन भी मिलेगा और वो बम्पर करेक्शन हो सकता है, क्योंकि अर्निंग नहीं हो रही है और MARKET एक तरह से ऊपर की तरफ जा रहा है, क्योंकि जो क्योंकि राहत पैकेज जो दिया गया था और अब उम्मीद के कारण ऊपर की तरफ जा रहा है, तो वो एक कारण है। अर्निंग जो होगा उसी के अनुसार MARKET सेटल होने की कोशिश करेगा। तो ये आप लोगों को आईटीसी की बात बताने की कोशिश करते हैं और कुछ Share market का पॉइंट्स बताने की कोशिश है। और जो इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स हैं, क्योंकि ट्रेडर्स को हमेशा मौका मिलते रहता है और इन्वेस्टर्स को अभी जो इससे पहले जो मौका था लगभग 9000 के आसपास था, 8000 के आसपास था, जिन्होंने इन्वेस्टमेंट किया था, तो उनको धीरे धीरे अपना प्रॉफिट बुक करते रहना चाहिए और कुछ इंतज़ार करना चाहिए, गिरावट होगी फिर से इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश की जाएगी। ट्रेडर को हमेशा मौका रहता है क्योंकि कोई ना कोई Stock नीचे की तरफ आता है और को और कुछ Stock ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करते हैं, तो वो हमेशा मौका रहता है उसमें। तो आईटीसी का आप लोगों को चार्ट दिखाने की कोशिश करेंगे और इसका टारगेट एंड लेवल देखने की कोशिश करेंगे। आने वाले दिनों में Q4 का जो रिजल्ट आ रहा है उसकी डेट बताने की कोशिश करेंगे। जो चार्ट लगा हुआ है आईटीसी लिमिटेड का जो चार्ट लगा हुआ है, एफएमसीजी की दिग्गज कंपनी है, आप जानते हैं, और इस वक्त ये गिरावट में है और पिछले एक दो महीने में काफ़ी अच्छा रिटर्न भी दिया है इसने, एक सौ साठ रुपये से लगभग दो सौ रुपये के आसपास तक गया है। तो अब इसका जो नीचे के लेवल का होगा, जो SUPPORT होगा इसका, तो लमसम मान के चलिए अभी एक रेड कैंडल बन रहा है जून में, तो ये 180 को अगर ब्रेक करता है तो लमसम 170 के आसपास या 165 के आसपास तक आ सकता है आईटीसी लिमिटेड। जैसे आपने देखा होगा एसबीआई में भी इसी तरह का एक करेक्शन हुआ था, लमसम 187, 197 तक वो गया था, वहाँ से फिर एक गिरावट आई थी। अब एसबीआई ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, फिलहाल ये आपको एग्जांपल बताने की कोशिश कर रहे हैं। और इसी इसी तरह से अब Q4 का जो रिजल्ट आ रहा है, तो हो सकता है कि आईटीसी में अगर 180 का लेवल अगर ब्रेक करे तो आपको फिर ये लमसम 170 और 165 तक आता हुआ दिख सकता है। अब जो कोई लेना चाहता है, सपोज आपने 180 के आसपास ले लिया, तो थोड़ा सा समय दें और उसी के अनुसार आप इसमें जैसे जून के मंथ में लग रहा है कि ये एक रेड कैंडल बनाने की कोशिश कर रहा है फ़िलहाल, और हो सकता है फिर जुलाई में ये ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करे। देखिए अभी ये ऊपर का जो लेवल होगा इसका, तो वो होगा लमसम 190 के आसपास का या 200 के आसपास का एक इसका हडल होगा। देखिए इसका सबसे पहले तो ऊपर का जो टारगेट होना चाहिए था दो सौ बारह रुपये तक का होना चाहिए था। देखिए ये है, अब ये कैंडल बन रहा है तो इसका जो ऊपर का जो टारगेट होना चाहिए अगर आप डेली वाइज का देखेंगे तो लमसम 190 के आसपास का इसका एक हडल बनेगा। अगर 190 क्रॉस करेगा तब आपको फिर ये 197 के आसपास तक जाता हुआ दिख सकता है आने वाले दिनों में। और रिजल्ट भी आ रहा है तो रिजल्ट में तो कमी पेशी ही होगी, क्योंकि आपने देखा होगा कि एच भी लगभग 2000 के आसपास वो काफ़ी दिन रहा और अब आने वाले महीने में शायद फिर बढ़ने की कोशिश करें। देखिए ये जो कैंडल बना हुआ है अगर आप देखेंगे ऊपर के लेवल से ये गिरता हुआ काफ़ी नीचे के लेवल तक आया था, 180 के आसपास इसका अच्छा SUPPORT होना चाहिए था। कि इसका SUPPORT जो होगा 180 के आसपास का होगा। उसके बाद इसका SUPPORT होगा 170 के आसपास और फिर आपको दिखेगा लमसम 160 और 150, 160 तक। तो जो कोई भी खरीद रहा है तो परसेंटेज वाइज इसको खरीदने की कोशिश करनी चाहिए और जो ट्रेड कर रहे हैं तो 177 या 180 का एक स्टॉप लॉस लगाइए और ऊपर का टारगेट का लमसम 190 का एक ऊपर का टारगेट रखिए और 197 तक। और ऊपर की तरफ अगर तेज़ होता है तो 213 तक जाने की कोशिश कर सकता है। जो समय देना चाहते हैं आईटीसी को तो उनको एक ऊपर का जो टारगेट होगा लमसम 230 का टारगेट होना चाहिए आने वाले समय में। बट ये टाइम लगेगा, ऐसा नहीं कि एक महीना दो महीने में चल जाएगा, क्योंकि जब MARKET तेज़ होती है तो एफएमसीजी के जो स्टॉक्स होते हैं उनमें प्रेशर रहता है, उनमें गिरावट होती है और जब MARKET गिरती है तो ये Stock ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करते हैं। फिलहाल आने वाले समय में जब ये MARKET गिरेगी, करेक्शन होगा, तो एफएमसीजी के स्टॉक्स आपको ऊपर की तरफ जाते हुए दिखेंगे, जैसे एचयूएल है, आईटीसी है और जो एफएमसीजी के जो स्टॉक्स हैं वो ऊपर की तरफ जाते हुए दिख सकते हैं। तो रिजल्ट में तो कमी पेशी होगी और आईटीसी में आप अगर 180 के आसपास ले रहे हैं तो आ, कुछ परसेंटेज के हिसाब से लेने की कोशिश करिए और आ, उसका टारगेट 190 और 197 तक, 200 तक का एक मान के चलिए, लमसम आप सात आठ दस परसेंट मान के चलिए। बेटर देन है कि 170 के आसपास अगर इसको आप खरीदते हैं तो वो बेटर होगा, क्योंकि वहाँ से लमसम 20% आपको गेन मिल सकता है और अगर तेज़ होता है तो फिर और भी आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है। तो ये आईटीसी का आप लोगों को चार्ट के माध्यम से बताने की कोशिश है और आरएसआई भी अभी काफ़ी नीचे के लेवल पे है, जो लंबे समय के लिए अगर आईटीसी में बने हुए हैं तो बने रहिए आईटीसी में, और जो ट्रेड कर रहे हैं तो आपको ये कुछ नंबर्स बताने की कोशिश है। 170 से 160 के बीच अगर मिलता है तो इसको बाई करने की कोशिश करिए और 180 के आसपास भी मिलता है तो जैसे आपको 1 लाख लगाना है तो 50,000 लगाने की कोशिश करिए और, और नीचे की तरफ आते हो तो धीरे धीरे बाई बाई करने की कोशिश करनी चाहिए। तो इस तरह से आप इसमें काम कर सकते हैं। और अगर कोई Stock देख रहे हैं तो आईटीसी लिमिटेड आपको नीचे की तरफ मिल रहा है तो इस Stock को देखने की कोशिश करिए। इसका Q4 का रिजल्ट आ रहा है 2020 का, उसमें मिक्स आना चाहिए, हो सकता है डिविडेंड भी दे कंपनी, तो ये एक Stock हो सकता है, दिग्गज Stock है ये एफएमसीजी का। देखिए 19/6/2020 को इसका जो ट्रेड हो रहा है 184 के आसपास का ट्रेड हो रहा है और इसमें मोस्ट एक्टिव कॉल है 200 के आसपास, मोस्ट एक्टिव पुट है 180 के आसपास। तो वही चीज़ आप लोगों को बताने की कोशिश है कि 200 तक ही जाने की कोशिश कर सकता है, अगर रिजल्ट में ठीक ठाक होता है तो उसके ऊपर भी जाने की कोशिश कर सकता है। तो जो जिन्होंने अभी लिया है, जो फंस चुके हैं आईटीसी में, तो उसको उनको होल्ड करने की कोशिश करनी चाहिए और जो अभी ले रहे हैं तो कुछ परसेंटेज के हिसाब से लेने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि देखिए जब करेक्शन होता है तो फिर वो और डाउन आ जाता है, क्योंकि काफ़ी लोगों का मार्जिन हिट होता है और प्रेशर में आ जाता है। तो इस तरह से ये होता है Stock में। और देखिए इसका जो मोस्ट एक्टिव पुट है 180 के आसपास, अगर ये 180 को ब्रेक करता है तो आपको 175, 170 तक ये दिख सकता है। और फिलहाल आईटीसी में जो ऊपर के लेवल पर फंसे हुए हैं तो उनको होल्ड करने की कोशिश करनी चाहिए और ऊपर की तरफ जाता है तो फिर अपना डिसीजन लेने की कोशिश करिए। जो।
अगर आप ये YouTube channel IndiaDhiraj Singh देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस को प्रेस करिए। आप लोगों को इसी तरह से इंडिया का जो Share market है, stock market है, उसका अपडेट, एनालिसिस सारा कुछ लेटेस्ट देने की कोशिश करते हैं। फिर कोई नया वीडियो लेके आएंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।